हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ dhaba style में Matar ke chole ki recipe, जो बहुत ही Tasty लगती है। यहाँ पे मैंने दो कटोरी मटर को 10 घंटे के लिए भिगो के छोड़ दिया था। आप मटर को 10 से 12 घंटे तक भीगने के लिए रख दें, चाहे आप किसी भी टाइम बना रहे हो, 10 से 12 घंटे मटर को भिगा के रखना है पानी में सोख करके। अब एक कुकर लेना है, कुकर के अंदर सारे मटर को डालना है। अब इसमें डालेंगे हम दो ग्लास पानी। बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, क्योंकि जो पानी से ये बॉयल होगा उस पानी का भी हम Chole में यूज करने वाले हैं। उस पानी को फेंकना नहीं होता है, क्योंकि मटर जब हम बॉयल करते हैं तो बहुत सारे मटर ऐसे होते हैं जो बिल्कुल पानी में घुल जाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में हम इसका पानी नहीं फेंक सकते। देखिए, दो गिलास पानी मैंने कुकर में डाल दिया है। अब इसमें कुकर का कैप लगा के तीन सीटी लगाएंगे गैस पे रख के। मीडियम फ्लेम पे हम कुकर का तीन सीटी लगाने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। देखिए, तीन सीटी लग चुके हैं, मटर हमारे अच्छे से बॉयल हो गए हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, बिल्कुल हार्ड नहीं है। अब मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, मीडियम फ्लेम करके रखा है। अब इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। आप जो भी खाने में तेल यूज करते हो उसे आप डाल सकते हैं। तीन चार तेज पत्ते हैं, तीन सूखी मिर्च है, इन्हें अच्छे से चटकने देंगे। मिर्च और तेज़पत्ते अच्छे से चटक गए हैं, इनके कलर चेंज हो गए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ प्याज। तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक कट करके इसमें डाला है। प्याज से ही Chole की ग्रेवी बनती है, Chole गाढ़े गाढ़े अच्छे लगते हैं, तो ग्रेवी के लिए हमें प्याज का ज़्यादा इस्तेमाल करना है। प्याज को मीडियम फ्लेम पे गोल्डन होने तक और सॉफ्ट होने तक भूनना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट। लहसुन और अदरक का पेस्ट को प्याज के साथ मिक्स करके इसे कवर करके तीन चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। तीन चार मिनट हो गए हैं, कैप हटा के हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं प्याज हमारे भुन गए हैं, कलर चेंज हो गया है और ये सॉफ्ट भी हो गए हैं। हम जितना अच्छे से प्याज को भूनेंगे हमारी ग्रेवी उतनी ही अच्छी होगी और जो Chole का टेस्ट है उतना ही अच्छा आएगा। तो हमको प्याज को अच्छे से भूनना है, मसाले को बहुत ही अच्छे से लो फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे भूनना है। अब मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है एक कटोरी टमाटर की प्यूरी। ये एक मीडियम साइज़ के टमाटर की प्यूरी है। अगर आपके पास छोटे साइज़ के टमाटर हैं, दो टमाटर की प्यूरी आप बना के इसमें ऐड कर लें। फिर से इसको कवर करेंगे और इसे पकाएंगे। दो तीन मिनट पकाने के बाद हम कवर हटा के इसको चला लेंगे। इस टाइम पे हम इस पे नमक और मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है, आप जैसा पसंद करते हो। वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, टू टेबल स्पून chole मसाला। अगर आपके पास chole मसाला नहीं है तो किचन किंग मसाला का इस्तेमाल कर लें। और एक छोटा चम्मच गरम मसाला। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है और लो फ्लेम पे मसाले को अच्छे से मिक्स करते हुए भूनना है। दो तीन मिनट तक ऐसे ही इसको भूनेंगे। ये जो हम Matar ke chole बना रहे हैं, ये ये बहुत ही टेस्टी बनती है। आपका खाने से कभी मन नहीं हटेगा। आप कितना भी खा लोगे, मन करेगा थोड़ा और खा लूँ, थोड़ा और खा लूँ। बहुत ही अच्छी लगती है। इसको हमने dhaba style में बनाया है। देखिए मसाले को मैंने कवर कर दिया है। आप देख सकते हैं मसाला ऑयल छोड़ चुका है अच्छे से, यानी कि हमारे मसाले की अच्छे से भुनाई हो चुकी है। इसे मैं अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेती हूँ और थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी क्योंकि कढ़ाई में नीचे से चिपक रहा है। मसाले में बहुत थोड़ा सा पानी ऐड करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि जो हमने मटर बॉयल करके रखे हैं उसमें भी पानी है, उससे ग्रेवी हो जाएगी। तो थोड़ा सा पानी बस ऐड करेंगे ताकि मसाला कढ़ाई में चिपके ना। देखिए मैंने आधा कटोरी पानी ऐड कर दिया था। आप देख सकते हैं मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। इसकी खुशबू चारों तरफ फैल गई है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अभी से लग रहा है कि कितना ये यमी बनेगा। अब जो हमने मटर बॉयल करके रखा था उसको इसमें डाल देंगे। मटर मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया है। मटर में अच्छा खासा पानी था जिससे Chole की ग्रेवी हो जाएगी। अब चलाते हुए मटर को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए आप देख सकते हैं हमारा छोला कितना यमी दिख रहा है। अब इसे हम गैस का फ्लेम मीडियम करके आप थोड़ा हाई भी कर सकते हैं और कवर करके चार मिनट के लिए पकने छोड़ देंगे। देखिए चार पाँच मिनट हो गए, कवर हटा के मैंने चेक कर लिया है। मसाला मटर सब कुछ अच्छे से सेट हो गया है। छोला बिल्कुल हमारा रेडी है, बिल्कुल परफेक्ट छोला बना हुआ है जैसा हमको चाहिए था। गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद Chole की जो ग्रेवी है वो थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। छोला जैसे जैसे ठंडा होता है ना तो इसकी ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है और छोला बहुत ही टेस्टी लगता है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी धीरे धीरे गाढ़ी होने लगेगी। तो दोस्तों आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और अपने घर में इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। आपके घर में कोई पार्टी हो, कोई फंक्शन हो या आपको कुछ घर में अच्छा खाने का मन कर रहा हो तो आप इस Chole को ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching, मिलती हूँ एक नई वीडियो में। बाय।
ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब कौन करो।